हेलो बच्चों, तो स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube चैनल NEWTON 9.8 में। और हम लोग आज कंटिन्यू करने वाले हैं motion in one dimension with constant velocity. तो चलिए इस क्वेश्चन पे आते हैं। क्वेश्चन में क्या लिखा हुआ है? क्वेश्चन में है if disc moves on floor without sliding then find displacement of point P which is at the bottom of disc when it completes half revolution. तो बेसिकली बोला यह गया है कि सपोज कीजिए कोई पॉइंट पी यहाँ डिस्क के बॉटम पे है, ठीक है। डिस्क का रेडियस हम लोग आर मान लेते हैं, डिस्क का जो रेडियस है उसको हम लोग आर मान लेते हैं। तो कोई सपोज कीजिए पॉइंट आपका डिस्क के बॉटम पे है, पूछा गया है कि अगर ये डिस्क बिना स्लाइड किए हुए आगे मूव करता है, सरफेस पे आगे मूव करता है, तो आपसे पूछा गया है कि इस पॉइंट पी का डिस्प्लेसमेंट कितना होगा हाफ रेवोल्यूशन में। तो वैसे तो एक क्वेश्चन एक रोटेशन में ही पूछा जाता है, जो कि आप, अ, almost end of the mechanics पढ़ेंगे, लेकिन हम लोग को अगर बेसिक नॉलेज, बेसिक आइडिया है डिस्प्लेसमेंट के बारे में, तो हम लोग इस क्वेश्चन को आसानी से यहाँ सॉल्व कर सकते हैं, ठीक है। तो चलिए हम लोग क्वेश्चन पे देखते हैं। तो पॉइंट पी आपका बॉटम में है। अब सोचिए ये डिस्क जब आगे मूव करे तो कैसे ये इस पॉइंट पी, आखिर ये पॉइंट पी का मोशन कैसा होगा। तो पॉइंट पी का अगर, अ, ये आधा अगर रिवोल्यूशन कंप्लीट करता है तो पॉइंट पी कुछ यहाँ से मूव कर कर, सपोज कीजिए कि डिस्क, डिस्क यहाँ से मूव कर कर यहाँ चला जाता है, डिस्क यहाँ से मूव कर कर यहाँ चला जाता है। तो अगर ये हाफ रिवोल्यूशन कंप्लीट करता है तो पॉइंट पी अभी है बॉटम में, पहुँच कहाँ जाएगा, आपका टॉप पे चला जाएगा। तो पॉइंट पी का फाइनल पोजीशन ये हो जाएगा। तो हम लोगों को जो निकालना है इस चीज़ का डिस्प्लेसमेंट, पॉइंट पी का डिस्प्लेसमेंट कहने का मतलब ये लेंथ निकालना है, ये लेंथ निकालना है हम लोग को, ठीक है। तो चलिए हम लोग लेंथ हम निकालें कैसे, तो इसको हम लोग एक राइट एंगल ट्रायंगल में कन्वर्ट कर सकते हैं। आपका राइट एंगल ट्रायंगल कुछ इस टाइप से होगा, तो इसको हम लोग एक राइट एंगल ट्रायंगल में कन्वर्ट कर सकते हैं। इसका जो हाइट हो जाएगा आपका टू आर हो जाएगा। आपको निकालना है इसका लेंथ, कि लेंथ यहाँ से यहाँ तक कितना होगा। तो देखिए हम लोग ऐसा सोच सकते हैं कि ये डिस्क हाफ रेवोल्यूशन कंप्लीट किया है। अब जब ये हाफ रेवोल्यूशन कंप्लीट करेगा तो होगा क्या कि सपोज कीजिए कि ये टॉप मोस्ट पॉइंट पे कोई पॉइंट क्यू है, तो अगर पॉइंट पी ऊपर पहुंच गया यहाँ से यहाँ, तो जो पॉइंट क्यू होगा वो यहाँ से चलकर यहाँ एग्जैक्ट नीचे आ जाएगा। बेसिकली तो हम लोग बोल सकते हैं कि डिस्क ने जो मूव किया इस पेरीफेरी, इतने जो हाफ पेरीफेरी हैं, बस तो बोल सकते हो कि हाफ ऑफ पेरीमीटर, तो इतने लेंथ के बराबर आगे चला, क्योंकि ये पॉइंट धीरे धीरे स्लाइड करते करते आगे जब जैसे जैसे बढ़ेगा, ये पॉइंट जो क्यू है वो धीरे धीरे नीचे आएगा, और जैसे ही ये हाफ रिवोल्यूशन कंप्लीट करेगा तो पॉइंट क्यू आपको कहाँ पे मिलेगा, बॉटम पे मिलेगा। तो हम लोग बोल सकते हैं कि डिस्क ने कितना कंप्लीट किया, हाफ रिवोल्यूशन। कहने का मतलब जो लेंथ आगे चला वो हाफ रिवोल्यूशन टू पाई आर होता है फुल आपका, तो टू पाई आर बाई कितना हो जाएगा टू, जिसको हम लोग बोल सकते हैं पाई आर.
तो ये जो लेंथ हो गया यहाँ से यहाँ, हम लोग पाई आर बोलेंगे, जो हाइट हो गया आपका टू are हो गया, तो इसको हम लोग लिख सकते हैं जो डिस्प्लेसमेंट हो जाएगा, जो कि आप इसको हम लोग नाम दे सकते हैं एस से। जनरली एस से हम लोग डिस्प्लेसमेंट को ही रिप्रेजेंट कर सकते हैं। तो एस इज इक्वल टू जो आपका बेस हो गया है पाई आर हो गया है, ठीक है, पाई आर प्लस जो हाइट हो गया आपका कितना हो गया है टू are, तो pi r plus two r square, इसको आप आर को कॉमन ले सकते हैं, तो आप आर हो जाएगा पाई स्क्वायर प्लस फोर, ठीक है, तो ये आपका हो जाएगा डिस्प्लेसमेंट, ठीक है। तो चलिए देखिए अब हम नेक्स्ट क्वेश्चन मूव करते हैं, कुछ इसी बेसिस पे है नेक्स्ट क्वेश्चन भी आपका। बोला गया है कि in the previous question find displacement of point P when it completes three by fourth revolution. आपको निकालना है डिस्प्लेसमेंट कितना होगा जब three by fourth revolution complete करेगा। तो मैं करता हूँ कि इस क्वेश्चन का हिंट दे देता हूँ, हिंट नहीं ऑलमोस्ट मैं आपको डायग्राम बनाकर दे दूंगा, आप आंसर को नीचे कमेंट बॉक्स में लिख सकते हो। तो चलिए इस क्वेश्चन को थोड़ा समझने की कोशिश करते हैं, ठीक है। ये क्वेश्चन थोड़ा ज़्यादा अच्छा है, आप इसको ध्यान रखिएगा। मतलब सोचिए कि आपको इस टाइप के क्वेश्चन एग्जाम में सॉल्व करने होते हैं। जब आप आईआईटी एग्जाम में बैठोगे तो इस टाइप के क्वेश्चन बिल्कुल सॉल्व करने होते हैं। तो ये आपका डिस्क हो गया, ठीक है, और ये मूव कर कर सपोज कीजिए कि यहाँ से यहाँ पहुँच गया, वो डिस्क आपका मूव कर कर वहाँ से यहाँ पहुँच गया, ओके, चलिए सही है, फर्क नहीं पड़ता है। तो पॉइंट पी आपका यहाँ है। अब देखिए three by fourth revolution, three by fourth revolution कहने का मतलब क्या, वन फोर्थ, मतलब one fourth one fourth one fourth, तीन बार वन फोर्थ कंप्लीट करना। तो मैं एक बार आपको समझा देता हूँ, वन फोर्थ रिवोल्यूशन होता है नाइन्टी डिग्री, ठीक है, वन फोर्थ का टू टाइम्स होता है, बेसिकली आप हाफ बोल सकते हो one eighty degree. Three fourth revolution जो हो जाएगा आपका two seventy, two seventy degree, मतलब आप बोल रहे हो थ्री पाई बाई टू, आपको कितना घूमना है three pi by two, two pi जो होता है पूरा एंगल होता है, तो इसका थ्री फोर्थ आप बोलोगे तो आपका कितना देगा three pi by two revolution होगा, ठीक है। तो three pi by two angle इसको रोटेट करना है। तो अगर इसको three pi by two rotate करना है, चलिए हम लोग इसमें दिखा देते हैं। तो ये पॉइंट यहाँ है, ठीक है, अभी इस पॉइंट ये सेंटर के बिल्कुल नीचे है, तो यहाँ से अगर three pi by two rotate करेगा तो बेसिकली ये पॉइंट इतना रोटेट करेगा, और बेसिकली इस पोजीशन पे जो होगा पॉइंट पी एग्जैक्टली यहाँ होगा। मैं लोकेशन दिखा रहा हूँ, ठीक है, पॉइंट पी एग्जैक्टली हॉरिजॉन्टल पोजीशन होगा, सेंटर के बिल्कुल हॉरिजॉन्टल पोजीशन पे होगा, और कुछ इस तरह से होगा। तो बेसिकली ये थ्री पाई बाई टू हो जाता है, ठीक है, ये एंगल कितना हो जाएगा थ्री पाई बाई टू।
तो ये पॉइंट पी वहाँ पहुँच चुका है। चलिए तो अब हम लोग को निकालना है डिस्प्लेसमेंट। तो डिस्प्लेसमेंट कहने का मतलब, ओके, तो डिस्प्लेसमेंट कहने का मतलब ये हो गया कि आप, रुकिए एक मिनट मैं दिखा दूं कि आप दिखा सकते हो यहाँ से, ओके वेट, आप दिखा सकते हो यहाँ से यहाँ का डिस्टेंस, ठीक है, ये शॉर्टेस्ट पाथ हो गया, उसको हम लोग डिस्प्लेसमेंट बोलेंगे इस केस में। तो अब इसको हम लोग निकालें कैसे, आपका ये डिस्टेंस जो कि आर के बराबर है और ये डिस्टेंस, ठीक है, इस दोनों के स्क्वायर रूट कर, इस दोनों का स्क्वायर रूट करने के बाद आपका आएगा। तो अगर आप इस दोनों का स्क्वायर रूट करोगे, शायद आपको हो सकता है कि अभी आइडिया लग जाए कि कितना आंसर आने वाला है। तो ये आपका डिस्प्लेसमेंट होगा। ओके, what happened. तो हो सकता है कि आपको अब आइडिया लग रहा होगा कि डिस्प्लेसमेंट निकालना कैसे है इस केस में। तो आप यही डिस्प्लेसमेंट आपसे पूछा गया है, आप इसको आसानी से सॉल्व शायद कर सकते हो। आप हो सकता है समझ जाओ इससे कि आप निकालने वाले कैसे हो। तो बेसिकली आप किसी तरीके से ये जो बेस है ये निकाल लो, तो जो एस की जो वैल्यू है डिस्प्लेसमेंट के रूट ओवर हो जाएगी बेस का स्क्वायर प्लस हाइट का स्क्वायर। हालांकि मैंने हाइट बता दिया है, तो बेस का स्क्वायर प्लस हाइट का स्क्वायर, तो ये आपका सोल्यूशन हो जाएगा, ठीक है। तो आप इसको ट्राई करो, आंसर कमेंट बॉक्स में लिखो, ठीक है। आखिर मैं भी जानूं कितने लोग इंटरेस्टेड हैं। ओके, सो आज के लिए इतना ही। नेक्स्ट वीडियो में शुरू करने वाला हूं मोशन विथ कांस्टेंट एक्सेलरेशन, उसी के अंदर हम लोग का आएगा मोशन अंडर ग्रेविटी। तब तक के लिए बाय बाय।